नमस्कार दोस्तों, GkArjunsir YouTube चैनल पे आपका एक बार फिर स्वागत है। यूपी pgt 2005 गृह विज्ञान का solved पेपर। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। वीडियो प्रारंभ करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अभी तक आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन की घंटी को क्लिक करना ना भूलें, ताकि जब भी मैं अगला वीडियो अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पर सबसे पहले पहुँचे। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। हाँ, अगर आप और भी प्रीवियस ईयर यानी pgt गृह विज्ञान का प्रीवियस ईयर का पेपर देखना चाहते हैं तो उसका एक प्लेलिस्ट बना हुआ है जिसका नाम है uppgt home science, और उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूं। तो वहां से पिछले भी जितने भी प्रीवियस ईयर pgt गृह विज्ञान के पेपर हुए हैं 2021 तक आप solved देख सकते हैं। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। पहला क्वेश्चन इसमें है, सीसा बनता है, तो सीसा किससे बनता है? बालू, सिलिका और लाइम स्टोन से। क्वेश्चन नंबर दो है, बच्चों के स्कूली वस्त्र के लिए निम्न में से किस गुण पर ध्यान दिया जाता है? तो वह है उपयुक्त सभी, पक्का रंग, अवशोषकता, सरंध्र, उपयुक्त सभी। क्वेश्चन नंबर तीन है, निम्न में से न्याय दर्श की कौन सी विधि सरल और व्यवहारिक है? तो वह है व्यवस्थित दैव निर्दर्शन। क्वेश्चन नंबर चार है, गृह विज्ञान प्रसार का उद्देश्य है। तो गृह विज्ञान प्रसार का उद्देश्य क्या है? इसमें आंसर हो जाएगा उपयुक्त सभी, यानी महिलाओं में आत्मनिर्भरता के गुणों का विकास करना, परिवार के दृष्टिकोण में परिवर्तन लाना, महिलाओं के दृष्टिकोण में परिवर्तन लाना, उपयुक्त सभी आंसर होगा इसका। क्वेश्चन नंबर पाँच है, प्रौढ़ शिक्षा लोगों के लिए लाभकारी है क्योंकि इससे क्योंकि इससे जो है वे अपने को अधिक समृद्ध बना सकेंगे। क्वेश्चन नंबर छः है, विश्व जनसंख्या दिवस कब मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है ग्यारह जुलाई को। क्वेश्चन नंबर सात है, पोस्टर होते हैं, तो पोस्टर क्या होते हैं? तो ये दृश्य साधन होते हैं। क्वेश्चन नंबर आठ है, व्यक्तिगत संपर्क विधि है, तो व्यक्तिगत संपर्क विधि क्या है? प्रसार शिक्षा की। क्वेश्चन नंबर नौ है, ब्रेल की विधि से, ब्रेल की विधि से क्या है? अंधे पढ़ सकते हैं। क्वेश्चन नंबर दस है, गृह विज्ञान प्रसार शिक्षा के अंतर्गत निम्न विषय आता है, तो विषय कौन सा है? आहार और पोषण। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र का कार्य नहीं है, तो वह है आर्थिक विकास। क्वेश्चन नंबर बारह है, श्रव्य दृश्य साधन है, श्रव्य दृश्य साधन है क्या है? दूरदर्शन। क्वेश्चन नंबर तेरह है, प्रत्येक सामुदायिक विकास खंड में कितने प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र होते हैं? इसमें सात होते हैं।
क्वेश्चन नंबर चौदह है, धन कैसा साधन है? धन जो है कैसा साधन है? तो धन जो है एक अमानवीय साधन है। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, उत्तम गृह सज्जा के लिए अनिवार्य है। तो उत्तम गृह सज्जा के लिए क्या अनिवार्य होता है? सौंदर्य बोध। क्वेश्चन नंबर सोलह है, लंबा दिखने के लिए, तो लंबा दिखने के लिए क्या होना चाहिए? धारीदार डिजाइन के वस्त्र उपयुक्त होते हैं। क्वेश्चन नंबर सैंतीस है, सत्रह है, कार्डिंग के द्वारा, तो कार्डिंग के द्वारा क्या किया गया था? रेशों को साफ किया जाता है। क्वेश्चन नंबर अठारह है, ड्राफ्टिंग के द्वारा, तो ड्राफ्टिंग द्वारा क्या होता है? नाप के अनुसार कागज पर परिधान का चित्र बनाया जाता है। क्वेश्चन नंबर उन्नीस है, निम्नलिखित किस प्रक्रिया के अंतर्गत भेड़ के बाल काटे जाते हैं? प्रक्रिया पूछा जा रहा है तो वह है शेयरिंग। क्वेश्चन नंबर बीस है, किस रंग की विधि में मोम का प्रयोग किया जाता है? तो वह है बातिक। क्वेश्चन नंबर इक्कीस है, कृत्रिम रेशों के अंतर्गत निम्नलिखित कपड़े आते हैं। किस प्रकार के कपड़े आते हैं? लाइलान के कपड़े। क्वेश्चन नंबर बाईस है, बिना परिसज्जा के, बिना परिसज्जा क्या करेंगे? कपड़े अना अनाकर्षक लगता है। क्वेश्चन नंबर तेईस है, निम्नलिखित में से कौन सी वस्त्र निर्माण की विधि नहीं है? वस्त्र निर्माण की विधि नहीं ये पूछा जा रहा है इसमें, तो वह है बिनाई। क्वेश्चन नंबर चौबीस है, निम्नलिखित में से कौन सा प्राकृतिक तंतुओं का भाग नहीं है? तो इसमें आपका आंसर हो जाएगा पादप तंतु। क्वेश्चन नंबर पच्चीस है, निम्न में से कौन यांत्रिक परिसज्जा है? तो यांत्रिक परिसज्जा पूछा जा रहा है इसमें, तो वह है टेंटरिंग। क्वेश्चन नंबर छब्बीस है, सबसे पहले रेशम का उत्पादन हुआ था। तो सबसे पहले रेशम का उत्पादन कहाँ पर हुआ था? देश का नाम पूछ रहा है इसमें, तो ये हुआ था चीन में। क्वेश्चन नंबर सत्ताईस है, कपड़ों को 10% प्लास्टिक सोडा, सॉरी कास्टिक सोडा में खींचकर दो मिनट भिगोने की विधि को कहते हैं, तो इसको क्या कहते हैं? मॉइस्चराइजिंग। क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस है, साइकोसेक्सुअल थ्योरी दी गई है। तो साइकोसेक्सुअल थ्योरी दी गई है किसके द्वारा? तो ये फ्रायड के द्वारा। क्वेश्चन नंबर उनतीस है, गर्भावस्था के दौरान गर्भवती स्त्री के लिए आवश्यक है, क्या आवश्यक है? दूध व प्रोटीन युक्त भरपूर भोजन। क्वेश्चन नंबर तीस है, बच्चों के शारीरिक विकास में सबसे महत्वपूर्ण कारक है। तो सबसे महत्वपूर्ण कारक क्या है? पोषण होता है। क्वेश्चन नंबर इकतीस है, पूर्व बाल्य अवस्था का समय होता है। तो पूर्व बाल अवस्था का समय होता है छः से सॉरी दो से छः वर्ष तक। पूर्व बाल्य अवस्था का समय कब से कब तक माना जाता है? दो से छः वर्ष तक।
क्वेश्चन नंबर बत्तीस है, गृह व्यवस्था के निर्धारक हैं। तो गृह व्यवस्था के निर्धारक हैं मानवीय एवं अमानवीय साधन। क्वेश्चन नंबर तैंतीस है, घरेलू आय व्यय के संतुलित करने के लिए निम्न का अपार आवश्यक है। तो अपार आवश्यक है वह है बजट बनाना। क्वेश्चन नंबर चौंतीस है, तीन मूल रंगों के अंतर्गत कौन से तीन रंग आते हैं? तो कौन से तीन रंग आते हैं ये पूछा जा रहा है इसमें। तो इसका जो है आपका सही जवाब होगा चौंतीस का नीला, पीला, लाल, क्योंकि नारंगी होगा नहीं, बैगनी होगा नहीं, गुलाबी होगा नहीं, आरजीबी होता है इसमें, लेकिन आरजीबी नहीं दिया तो नीला, पीला, लाल, ये चौंतीस का आपका राइट आंसर दूसरा सही होगा। क्वेश्चन नंबर पैंतीस है, निम्नलिखित में से किसका तात्पर्य किसी प्लान के अंतिम परिणाम से है? तो वह है मूल्यांकन का। क्वेश्चन नंबर छत्तीस है, पारिवारिक जिंदगी का एक महत्वपूर्ण अंग है। तो क्या महत्वपूर्ण अंग है? वह है वैल्यू। क्वेश्चन नंबर सैंतीस है, इकेबाना पुष्प सज्जा है। तो इकेबाना पुष्प सज्जा क्या है? जापानी। क्वेश्चन नंबर अड़तीस है, भारतीय मानक संस्थान यानी आईएसआई की स्थापना किस वर्ष की गई थी? तो ये हुई थी उन्नीस सौ सैंतालीस में। क्वेश्चन नंबर उनतालीस है, सजावट का सिद्धांत है। तो सजावट का जो सिद्धांत है क्या है? अनुपात और अनुरूपता होता है। क्वेश्चन नंबर चालीस है, योजना में व्यक्तिगत उद्देश्य निर्णयों की श्रृंखला होती है जो एक दूसरे पर निर्भर है, यह किसका कथन है? तो यह कथन है पी निकेल व एवं डार्सी का। क्वेश्चन नंबर इकतालीस है, राष्ट्रीय बचत पत्र किसके द्वारा जारी किए जाते हैं? तो ये जारी किया जाता है पोस्ट ऑफिस के द्वारा। क्वेश्चन नंबर बयालीस है, शरीर की मास्टर ग्लैंड है। तो शरीर की मास्टर ग्लैंड है ये पूछा जा रहा है इसमें पिट्यूटरी ग्रंथि। क्वेश्चन नंबर तिरालीस है, शरीर का तापमान समानता होता है। तो शरीर का तापमान जो है समानता कितना होता है? अंठानवे दशमलव चार डिग्री फारेनहाइट। क्वेश्चन नंबर चौवालीस है, एंटीबायोटिक्स सुरक्षा प्रदान करते हैं। तो एंटीबायोटिक्स जो है सुरक्षा प्रदान करते हैं किससे? संक्रमण से। क्वेश्चन नंबर पैंतालीस है, अंतर्राष्ट्रीय स्वास्थ्य संगठन डब्ल्यू एच ओ मुख्यतः काम करता है। तो ये काम करता है किस पर? स्वास्थ्य संबंधी। क्वेश्चन नंबर छियालीस है, नॉर्मल हीमोग्लोबिन अंतर स्तर हो, हीमोग्लोबिन स्तर होता है। तो नॉर्मल क्या होता है हीमोग्लोबिन का स्तर? तो वह है तेरह से पंद्रह ग्राम प्रति सौ एम एल खून।
क्वेश्चन नंबर सैंतालीस है, घनी बस्तियों में पेड़ पौधे, घनी बस्तियों में पेड़ पौधे क्या होता है? वातावरण को शुद्ध करते हैं। क्वेश्चन नंबर अड़तालीस है, ऊर्जा का मूल स्रोत है, तो ऊर्जा का मूल स्रोत क्या होता है? सौर ऊर्जा। क्वेश्चन नंबर उनचास है, गर्भावस्था के दौरान कितना भार बढ़ना उचित है? तो वह है बारह किग्रा। क्वेश्चन नंबर पचास है, मधुमेह का एक लक्षण है, तो मधुमेह का एक लक्षण क्या होता है? रक्त में ग्लूकोज का स्तर बढ़ना। क्वेश्चन नंबर इक्यावन है, व्यक्तित्व को प्रभावित करने वाले दो कारक हैं, दो कारक कौन से हैं? वंशानुगत गुण एवं तथा वातावरण। क्वेश्चन नंबर बावन है, अच्छी आदतें डालने का समय है, तो इसका समय जन्म से पाँच वर्ष तक। क्वेश्चन नंबर तिरपन है, बच्चे का लिंग निर्धारण किससे होता है? पुरुष शुक्राणु द्वारा होता है। क्वेश्चन नंबर चौवन है, वीनिंग शुरू होनी चाहिए, वीनिंग शुरू होनी चाहिए चार से छः माह पर। क्वेश्चन नंबर पचपन है, ओवम का पीरियड होता है, इसका होता है शून्य से दो हफ्ते। क्वेश्चन नंबर छप्पन है, टोकोफेरॉल है, तो टोकोफेरॉल क्या है? विटामिन ई का रासायनिक नाम है ये। क्वेश्चन नंबर संतावन है, रोगी के लिए आहार आयोजन करते समय निम्न में से किस पर ध्यान दिया जाता है? तो ये ध्यान दिया जाता है किस पर? उपयुक्त सभी, आहार की प्रकृति पर, आहार भोजन, रोगी की भोजन संबंधी आदतें या रोग का कारण जानना। क्वेश्चन नंबर अंठावन है, गर्भवती महिला को प्रतिदिन अतिरिक्त कैलोरी आवश्यकता होती है, कितनी होती है? तीन सौ कैलोरी आवश्यकता। क्वेश्चन नंबर उनसठ है, एक ग्राम कार्बोहाइड्रेट में पाई जाने वाली ऊर्जा है, एक ग्राम कार्बोहाइड्रेट में चार किलो कैलोरी ऊर्जा पाई जाती है। क्वेश्चन नंबर साठ है, रेशा है, तो रेशा क्या है? तो रेशा जो अपर्याप्त कार्बोहाइड्रेट है। क्वेश्चन नंबर इकसठ है, शरीर में ऊर्जा का प्रमुख स्रोत क्या है? तो शरीर में ऊर्जा का प्रमुख स्रोत होता है कार्बोहाइड्रेट। क्वेश्चन नंबर बासठ है, रतौंधी निम्नलिखित पौष्टिक तत्व की कमी से होता है, तो वह है विटामिन ए की कमी से। क्वेश्चन नंबर तिरसठ है, रेशेदार खाद्य पदार्थ आवश्यक है, क्यों आवश्यक है? सही पाचन के लिए। क्वेश्चन नंबर चौंसठ है, निम्नलिखित में से कोलेस्ट्रॉल का सर्वाधिक घनिष्ठ संबंध किससे है? तो कोलेस्ट्रॉल का सर्वाधिक घनत्व संबंध होता है किससे? वसा से। क्वेश्चन नंबर पैंसठ है, काली चाय से हरी चाय बेहतर होती है क्योंकि? क्योंकि उसमें अधिक एंटीऑक्सीडेंटल पाए जाते हैं। क्वेश्चन नंबर छाछठ है, किस दूध किस पौष्टिक पौष्टिक तत्व का अच्छा स्रोत है? तो इसमें आपका राइट आंसर हो जाएगा कैल्शियम। कैल्शियम सबसे ज़्यादा मिलता है दूध में। क्वेश्चन नंबर सड़सठ है, दूध में यहाँ पर क्या नहीं मिलता है, क्वेश्चन बनाया गया है। तो दूध में जो है लौह नहीं मिलता है। क्वेश्चन नंबर अड़सठ है, हार्मोन्स निकलते हैं, तो हार्मोन्स कहाँ से निकलते हैं? ये वाहिनी विहीन ग्रंथि से। क्वेश्चन नंबर उनहत्तर है, शरीर में पानी की कमी का कारण होता है, तो शरीर में पानी की कमी का कारण क्या होता है? तो वह शरीर का पानी तथा लवण निकल जाना। क्वेश्चन नंबर सत्तर है, फेफड़े द्वारा बाहर फेंकी गई गैस होती है, फेफड़े द्वारा बाहर फेंकी गई गैस होती तो क्या होती है? वो है कार्बन डाइऑक्साइड। क्वेश्चन नंबर इकहत्तर है, ज्वर के प्रभाव से श्वसन दर क्या होता है? ज्वर के प्रभाव से श्वसन दर बढ़ती है। क्वेश्चन नंबर बहत्तर है, काकलिया सहायता करता है, काकलिया सहायता करता है, तो ये करता है सुनने में। क्वेश्चन नंबर तिहत्तर है, श्वेत रक्त कण का कार्य है, श्वेत रक्त कण का कार्य है, तो ये है रोग प्रतिरोधक क्षमता प्रदान करना। क्वेश्चन नंबर चौहत्तर है, टेस्टोस्टेरोन हार्मोन्स उत्पन्न होता है, तो ये उत्पन्न होता है शुक्राशय में। क्वेश्चन नंबर पचहत्तर है, आवश्यक आवश्यकताओं के अंतर्गत आता है, तो वह है भोजन, आश्रय और कपड़े। क्वेश्चन नंबर छिहत्तर है, जल की अस्थायी कठोरता दूर करने की विधि है, तो दूर करने की विधि क्या है? सोडियम कार्बोनेट मिलाकर। क्वेश्चन नंबर सतहत्तर है, निम्नलिखित में से किसमें लौह तत्व नहीं पाया जाता है? तो लौह तत्व नहीं पाया जाता है किसमें? दूध में। क्वेश्चन नंबर अठहत्तर है, किस उम्र में बीएमआर की दर कम हो जाती है? तो कौन सा उम्र होता है जो बीएमआर की दर कम हो जाती है? तो वह है वृद्धा अवस्था में। क्वेश्चन नंबर उन्यासी है, निम्नलिखित में से कौन सा भोज्य पदार्थ विटामिन सी का अच्छा स्रोत है? तो वह है फल। क्वेश्चन नंबर अस्सी है, प्रोटीन का इकाई है, तो प्रोटीन का इकाई क्या होता है? Amino acid. क्वेश्चन नंबर इक्यासी है, संतुलित आहार का अर्थ है, तो संतुलित आहार का क्या अर्थ होता है? कोई कार्य नहीं करता। क्वेश्चन नंबर बयासी है, शरीर में प्रोटीन, तो शरीर में प्रोटीन क्या होता है? एक ऐसा आहार है जिसमें केवल फल और सब्जियां हों। क्वेश्चन नंबर तिरासी है, गर्भावस्था में कम क्रियाशील स्त्री को कितनी कैलोरीज की आवश्यकता होती है? इसमें जो है बाईस सौ किलो कैलोरीज की आवश्यकता होती है।
क्वेश्चन नंबर चौरासी है, मांसपेशियों में थकावट किसके अत्यधिक निर्माण से होती है? तो वह है लैक्टिक अम्ल से। क्वेश्चन नंबर पचासी है, निम्न में से विषाणु जनित रोग है। तो विषाणु जनित रोग कौन सा है इसमें? तो वह है एड्स। क्वेश्चन नंबर छियासी है, ईसीजी किसकी जानकारी देता है? ईसीजी जो है हृदय की जानकारी देता है। क्वेश्चन नंबर सतासी है, एकीकृत बाल विकास योजना किस सन से शुरू किया गया? तो ये किया गया था 1975 से। क्वेश्चन नंबर अट्ठासी है, जल प्रदूषण का मुख्य स्रोत क्या है? तो जल प्रदूषण के मुख्य स्रोत क्या है? तो वह है औद्योगिक अवशिष्ट, औद्योगिक अवशिष्ट। क्वेश्चन नंबर नवासी है, इनमें से कौन उत्तक है? तो इनमें से कौन उत्तक है? तो वह है रक्त। रक्त जो एक प्रकार का संयोजी उत्तक होता है। क्वेश्चन नंबर नब्बे है, मनुष्य में कितने रक्त समूह पाए जाते हैं? तो मनुष्य में जो है चार रक्त समूह पाए जाते हैं, ए बी, ए बी और ओ। नब्बे का एक सही है। क्वेश्चन नंबर इक्यानवे है, हीमोफीलिया वह बीमारी है, बीमारी है जो वंशानुगत गुणों के कारण होती है। क्वेश्चन नंबर बानवे है, स्फेग्नोमैनोमीटर से माप सकते हैं, इससे क्या मापा जाता है? तो इससे मापा जाता है रक्तचाप। क्वेश्चन नंबर तिरानवे है, मोटापा किसकी अधिकता से होता है? तो मोटापा जो है वसा की अधिकता से होता है। क्वेश्चन नंबर चौरानवे है, कंकाल सिस्टम निम्न में से किस खनिज लवणों से बना है? तो ये बना है कैल्शियम एवं फास्फोरस से। क्वेश्चन नंबर पंचानवे है, घर बनवाने संबंधी प्रोजेक्ट में कौन सी संस्था जुड़ी हुई है? तो वह संस्था है हुडको। क्वेश्चन नंबर छियानवे है, वसा के इस्तेमाल के विषय में आजकल क्या धारणा है? तो आजकल धारणा है कि वसा का उपयोग असंतृप्त वसा के रूप में करना चाहिए। क्वेश्चन नंबर संतानवे है, हाइपरटेंशन का कारण होता है। तो हाइपरटेंशन का कारण होता है उच्च रक्तचाप। क्वेश्चन नंबर अंठानवे है, एक सामान्य स्वस्थ व्यक्ति का हृदय एक मिनट में कितनी बार धड़कता है? तो एक मिनट में जो है बहत्तर बार धड़कता है। क्वेश्चन नंबर निन्यानवे है, लार ग्रंथियों के एंजाइम्स पाचन करते हैं, ये करते हैं कार्बोहाइड्रेट का। क्वेश्चन नंबर सौ है, लड़कियों में किशोरावस्था की उम्र होती है। तो लड़कियों में किशोरावस्था की उम्र होती है बारह से तेरह वर्ष। क्वेश्चन नंबर एक सौ एक है, निम्नलिखित कार्य गुर्दे से संबंधित होते हैं। तो निम्नलिखित कार्य गुर्दे से संबंधित होते वह है रक्त से यूरिया को अलग करना। क्वेश्चन नंबर एक सौ दो है, थ्राम्बिन की उपस्थिति से क्या होता है? थ्राम्बिन की उपस्थिति से होता है रक्त जमता है। क्वेश्चन नंबर एक सौ तीन है, मानव शरीर में ऑक्सीजन को ले जाने वाला वाहक है, तो वह है हीमोग्लोबिन।
क्वेश्चन नंबर 104 है, अंडाणु का उत्पादन करता है, तो ये करता है कौन? अंडाशय। क्वेश्चन नंबर 105 है, संवातन के लिए आवश्यक है। संवातन के लिए क्या आवश्यक है? उपयुक्त सभी कमरों में खिड़कियों, दरवाजे, वैलेंटिनों का पर्याप्त संख्या, घर का बड़ा होना, आसपास पेड़ पौधों का होना। क्वेश्चन नंबर 106 है, निम्नलिखित में से अग्नाशय का कौन सा स्राव सीधे रक्त में प्रवेश कर जाता है? तो इसका राइट आंसर होगा इसमें इंसुलिन। क्वेश्चन नंबर 107 है, मानव में श्वसन दर होती है। मानव में श्वसन दर होती है कितनी होती है? बहत्तर प्रति मिनट। क्वेश्चन नंबर 108 है, वृक्क की संरचनात्मक व क्रियात्मक इकाई है। तो इसकी संरचनात्मक और क्रियात्मक इकाई होती है नेफ्रॉन। क्वेश्चन नंबर 109 है, लाल रक्त कणिकाओं और श्वेत रक्त कणिकाओं और प्लेटलेट्स का निर्माण होता है, ये होता है कहाँ पर? अस्थि मज्जा में। क्वेश्चन नंबर 110 है, कौन सा युग्म सही है? तो इसमें आपका सही होगा बीसीजी क्षय रोग। क्वेश्चन नंबर 111 है, स्कर्वी नामक बीमारी किस विटामिन के अभाव में होती है? तो विटामिन सी के अभाव में होती है। क्वेश्चन नंबर 112 है, स्वास्थ्य केवल रोग अथवा दुर्बलता की अनुपस्थिति से नहीं बल्कि संपूर्ण शारीरिक, मानसिक और सामाजिक स्वास्थ्य की आवश्यक अवस्था है, यह कथन दिया गया है। तो ये कथन दिया गया है विश्व स्वास्थ्य संगठन के द्वारा। क्वेश्चन नंबर 113 है, बाइस्केपिड वाल्व बीच में स्थित होता है। तो ये स्थित होता है बाएं आलिंद और दाएं आलिंद के बीच में। क्वेश्चन नंबर 114 है, महाधमनियां अशुद्ध रक्त ले जाती है, ये ले जाती है पल्मोनरी में। क्वेश्चन नंबर 115 है, घेघा रोग में, तो घेघा रोग में क्या आता है? थायराइड ग्रंथि बढ़ जाती है। क्वेश्चन नंबर 116 है, मानव शरीर में पानी का प्रतिशत होता है, तो मानव शरीर में पानी का प्रतिशत होता है सत्तर प्रतिशत। क्वेश्चन नंबर 117 है, गर्भाधान की प्रक्रिया है, यह जो है फैलोपियन ट्यूब में उत्पन्न होती है। क्वेश्चन नंबर 118 है, जीवन के लिए आवश्यक गैस है, तो जीवन के लिए आवश्यक गैस कौन सी है? तो वह है ऑक्सीजन। क्वेश्चन नंबर 119 है, शरीर में हार्मोन के स्रोत हैं, शरीर में हार्मोन के स्रोत होता है नलिका विहीन ग्रंथियां। क्वेश्चन नंबर 120 है, पसीने के साथ शरीर से, तो पसीने के साथ शरीर से क्या होगा? नमक का नुकसान होता है। क्वेश्चन नंबर 121 है, जीरोप्थाल्मिया किसकी कमी से होता है? तो यह विटामिन ए की कमी से। क्वेश्चन नंबर 122 है, बिलीरुबिन तथा बिलीवर्डिन उपस्थित होते हैं, ये उपस्थित होते हैं किसमें? पित्त में।
क्वेश्चन नंबर 123 है, वृक्क की संरचनात्मक एवं क्रियात्मक इकाई है। तो इसकी संरचनात्मक एवं क्रियात्मक इकाई क्या है? तो वह है नेफ्रॉन। क्वेश्चन नंबर 124 है, कोशिका झिल्ली की प्रमुख शारीरिक क्रिया विज्ञान संबंधी कार्य है। तो वह है कोशिका के अंदर व बाहर पदार्थों के अधिगम पर नियंत्रण करना। क्वेश्चन नंबर 125 है और अंतिम क्वेश्चन है, प्रकृति से सीधे तौर पर प्राप्त होने वाले विटामिन कौन सी है जिसके लिए किसी भोज्य पदार्थ की जरूरत नहीं पड़ती है? तो वह है विटामिन डी। ये था pgt गृह विज्ञान 2005 का solved पेपर। तो उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आया तो इसको लाइक करें, अपने दोस्तों के यहाँ अधिक से अधिक शेयर करें। धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद, वंदे मातरम।